बच्चों देखो, ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। SHIKSHADARSHN. जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग राजस्थान सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम है। डीडी राजस्थान के अलावा अन्य तेरह नेटवर्क चैनल पर एक साथ प्रसारित किया जा रहा है, जिसका नाम है SHIKSHADARSHN. राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वाधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है। कार्यक्रम के अंतर्गत प्रतिदिन कक्षा एक से बारह के लिए पाठ्यक्रम आधारित शैक्षिक प्रसारण होगा, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक प्रसारण होगा तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक कार्यक्रम प्रसारित होगा। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा दो में गणित विषय में आकृति की समझ, कक्षा चार में इंग्लिश विषय में ईच वन is unique व कक्षा पाँच में पर्यावरण विषय में परिवारों का आना जाना भाग एक और इंग्लिश विषय में द रैट्स एंड एलिफेंट्स।
नमस्ते, अभिनंदन एवं सभी का हार्दिक स्वागत। आज का हमारा अध्ययन विषय है आकृति की समझ।
वाह, कितनी सारी मिठाइयाँ! गोल गोल लड्डू, गुलाब जामुन, पेड़े और और बर्फी। लड्डू, गुलाब जामुन और पेड़े तो गोल हैं, पर बर्फी तो गोल नहीं है। इसकी आकृति क्या कहलाती है?
हम अपने आसपास कई विभिन्न आकृतियों की चीज़ें देखते हैं। चलो आज हम कुछ मुख्य आकृतियों के बारे में जानने समझने की कोशिश करते हैं। ये हैं तीन प्रमुख आकृतियाँ, गोल यानी वृत्ताकार, चौकोर और त्रिकोण। आज हम गोल आकृति के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। गोल आकृति की बहुत सी चीज़ें जो शायद आपने देखी होंगी, जैसे पहिया, घड़ी, बॉल, थाली और रोटी।
ये बच्चे गोल आकृति की चीजें ढूंढ रहे हैं। आप भी देखो, आपके आसपास गोल आकृति की चीजें कौन-कौन सी हैं। बच्चों ने कुछ चीजें इकट्ठी की है। चलो देखते हैं कि इनमें से कौन सी चीजें गोल आकृति की है।
पत्ती, नहीं ये गोल नहीं है। नारंगी, हाँ ये गोल है। बॉक्स, नहीं ये भी गोल नहीं है। कंकर, ये तो बिल्कुल गोल है। केला, ये भी गोल नहीं है। बटन, हाँ ये गोल है। और सिक्का, ये भी गोल है।
मैं समझ गई मैडम, गोले में कोई कोना या किनारा नहीं होता।
बिल्कुल सही कहा तुमने। गोले में कोई कोना या किनारा नहीं होता और गोले की रेखा सीधी नहीं घुमावदार होती।
आओ गोला बनाना सीखें। एक कागज़, पेंसिल और कोई भी गोल चीज़ जैसे सिक्का, कटोरी, चूड़ी से हम गोला बना सकते हैं।
इस तरीके से तुम भी कागज़ पर वृत्त बनाने का अभ्यास कर सकते हो।
देखो, कुमार ने मिट्टी से एक गोला बनाया है। क्या आप भी मिट्टी से एक ऐसा गोला बना सकते हैं?
मैडम देखो, मैंने चूड़ी, बटन और सिक्के से ये चेहरा बनाया है।
बहुत सुंदर है। थाली, कटोरी, सिक्का, ढक्कन आदि गोल चीज़ों से गोले बनाकर आप भी कई सारे चित्र बना सकते हैं। देखो, कुछ चित्र मैंने भी बनाए हैं। आप अपने बनाए चित्रों को दीवारों पर सजा सकते हैं, शुभकामनाएं लिखकर दोस्तों को दे सकते हैं या एक फाइल में भी इकट्ठा कर सकते हैं। चलो गिनते हैं कि हर चित्र में कितने गोले हैं। एक, दो, तीन, चार। एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात।
अब जब आप भी गोले से कोई चित्र बनाओ तो गिनना कि चित्र में कितने गोले हैं।
एक कागज़ पर गोला बनाकर कैंची से चित्र में बताए गए तरीके से काटो। गोल कटे अलग-अलग रंगों के छोटे बड़े कागज़ों से हम कई सुंदर चीज़ें बना सकते हैं, है ना? कागज़ से बना ये फूल बहुत सुंदर। पांच थोड़े बड़े और पांच थोड़े छोटे गोल आकृति के कागज़ काटो। छोटे कागज़ को बड़े कागज़ के किनारे पर चिपका दो और फिर चित्रानुसार इसे एक के ऊपर एक रखकर चिपका दो और लो, बन गया फूल। इसे बनाकर किसी कार्ड में या अपनी कला की कॉपी में भी चिपका सकते हो।
और ये हैं कुछ और कागज़ से बनी अनोखी चीज़ें, जिसे तुम भी थोड़ा प्रयास करके बना सकते हो। पहली है मधुमक्खी। बराबर के दो काले व दो पीले गोल कागज़ से इसका मुख्य शरीर बनाओ। दो किसी भी रंग के कागज़ से उसके पंख बना दो। फिर छोटे-छोटे गोल कागज़ों से उसकी आंखें व एंटीना बना लो। थोड़ा समय लगेगा पर आनंद आएगा। पाँच से सात बराबर के गोल गोल कटे हुए कागज़ों से इस तरह की इल्ली या कैटरपिलर बड़ी आसानी से बनाया जा सकता है। कटे हुए कागज़ों को चित्र अनुसार थोड़ा एक के ऊपर एक रखो। फिर कागज़ के छोटे टुकड़ों से उसके पैर बना दो। आंख और मुंह पहले कागज़ पर पेन या पेंसिल से बना दो। बस इल्ली बनकर तैयार है।
अब तो आप गोले की आकृति को अच्छे से पहचानने लगे होंगे। तो क्या अब आप बता सकते हैं कि इनमें से गोल गुड्डू कौन है?
हेलो, मैं हूँ गोल गुड्डू।
मुझे कागज़ पर गोल आकृति बनानी है। बताओ इनमें से मैं किस चीज़ का उपयोग करूं? तिकोना स्केल, डिब्बा या प्लेट? अगर आपका उत्तर प्लेट है तो ये बिल्कुल सही है। देखो और बताओ कि मेरे हाथ में यह ढक्कन किस डिब्बे का है? पहले का, दूसरे का या तीसरे का? हाँ, सही जवाब है दूसरे नंबर वाला डब्बा। ये डब्बा भी गोल है और ढक्कन भी गोल है। बधाई हो, अगर आपने सब सही जवाब दिए हैं तो आप गोल आकृति को बिल्कुल सही समझ चुके हो। उम्मीद है आपको हमारी आज की बातचीत अच्छी लगी होगी। अगली बार हम चौकोर आकृति के बारे में समझने का प्रयास करेंगे।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा चार में इंग्लिश विषय में each one is unique.
Hello students, आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ का chapter number two, each one is unique. तो बच्चों यहाँ पर each one, each one means सभी, हर एक कोई, is unique. तो बच्चों इस यूनिक का मतलब होता है खास। तो हर एक व्यक्ति खास है। तो बच्चों आज हम एक बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी, मोटिवेशनल मीन्स प्रेरणादायक कहानी पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं ये कहानी। तो सबसे पहले हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। तो बच्चों पहला क्वेश्चन है, whose picture is this? Means ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये किसकी है? तो बच्चों जवाब है देवेंद्र झाझड़िया की।
दूसरा सवाल है, has he lost his one hand? Lost का मतलब होता है बेटा खो जाना, है ना। तो has he lost his one hand, तो आप ध्यान से देखिए इस पिक्चर को, ये देखिए यहाँ पर कि इनका एक हाथ आप देख सकते हैं वो नहीं है। एक हाथ में तो उन्होंने भाला पकड़ा है और जो ये दूसरा हाथ है वो उनका नहीं है। तो यस, हम जवाब दे सकते हैं yes he has lost his one hand. Let us read the following story. Following का मतलब होता है निम्नलिखित, और स्टोरी मीन्स बच्चों कहानी। तो चलिए अब हम जो कहानी दी हुई है उसे पढ़ते हैं। It narrates, narrates means बताना, his achievements in his life. तो ये जो कहानी है बच्चों वो क्या बताती है? अचीवमेंट्स, अचीवमेंट्स का मतलब होता है उपलब्धियाँ। In his life, life means जीवन। तो अपने जीवन में उन्होंने जो भी उपलब्धियाँ हासिल की है वो हमें इस कहानी के ज़रिए पता चलेगी। Devendra Jhajharia was born in 1981. तो देवेंद्र झाझरिया का जन्म 1981 में हुआ था। And he is from Churu district in Rajasthan. और वे राजस्थान के चूरू जिले से हैं। At the age of 8, तो जब वे 8 साल की उम्र में थे, वाइल क्लाइंबिंग अ ट्री, तो बच्चों क्लाइंबिंग का मतलब होता है चढ़ना। तो जब वो 8 साल की उम्र के थे और वो कहाँ चढ़ रहे थे? पेड़ पर, ट्री पर। ही टच्ड, टच्ड का मतलब होता है छूना। He touched a live electric cable. तो यहाँ बच्चों आप समझिए कि इलेक्ट्रिक केबल का मतलब होता है बिजली का तार, और लाइव का मतलब क्या होता है? जिसमें करंट आ रहा हो। तो जब वे 8 साल के थे और वो पेड़ पर चढ़ रहे थे तो उन्होंने एक बिजली का तार को छू लिया था। ही रिसीव्ड मेडिकल अटेंशन, और फिर उनका इलाज हुआ। But the doctors had to cut off his left hand. लेकिन जो डॉक्टर्स हैं उन्हें कट ऑफ, कट ऑफ का मतलब होता है काटना, his left hand, तो उनका जो बायां हाथ है वो डॉक्टर्स को काटना पड़ा था। बट ही वॉज कॉन्फिडेंट, लेकिन उनके अंदर बहुत ही विश्वास था।
And very much interested in sports. Interested means रुचि, लगाव होना। तो उनका जो है वेरी मच मीन्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, रुचि थी किसमें? स्पोर्ट्स में। स्पोर्ट्स मीन्स खेलों में। He joined a sports academy और इसलिए उन्होंने क्या ज्वाइन की? स्पोर्ट्स एकेडमी। तो बच्चों, स्पोर्ट्स एकेडमी का मतलब होता है खेल प्रशिक्षण केंद्र, जहाँ पे खेलों का प्रशिक्षण दिया जाता है। तो क्योंकि उनकी रुचि थी स्पोर्ट्स में, इसीलिए उन्होंने हार नहीं मानी। एक हाथ खो जाने के बावजूद उन्होंने स्पोर्ट्स एकेडमी में एडमिशन लिया। In 2002 Jhajharia won the gold medal in Korea और 2002 में उन्होंने कोरिया में स्वर्ण पदक जीता। गोल्ड मेडल मीन्स स्वर्ण पदक, वन मीन्स जीतना। In 2004, Jhajharia qualified for his first summer Paralympics representing India at Athens. और 2004 में उन्होंने एथेंस में, ये देखिए बच्चों, एथेंस के समर पैरालंपिक्स में, समर पैरालंपिक्स में पहली बार, फर्स्ट टाइम भारत को, इंडिया को रिप्रेजेंट किया, प्रतिनिधित्व किया भारत का। तो उसके लिए उन्हें चुना गया था, क्वालिफाई किया गया था कि वे भारत का प्रतिनिधित्व करें। At the games he set a new world record in javelin throw. तो बच्चों, खेलों में उन्होंने एक नया विश्व रिकॉर्ड, न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड उन्होंने स्थापित किया, बनाया इन जैवलिन थ्रो। जैवलिन क्या होता है बच्चों? भाला। तो भाला फेंकने में उन्होंने एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया। At a distance of 62.15 metre. और जो उन्होंने भाला फेंका उसकी दूरी कितनी थी? डिस्टेंस मीन्स दूरी कितनी थी? 62.15 metre. And got the gold medal. और स्वर्ण पदक भी उन्होंने जीता। And he became the only second gold medalist at the Paralympics for his country. और वो अपने देश के लिए पैरालंपिक्स में दूसरा स्वर्ण पदक जीतने वाले बन गए। His success in Athens honoured him with 2004 Arjun Award. और एथेंस में उनकी इस सफलता के लिए 2004 में उन्हें अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया।
He received India's prestigious Padma Shri Award in March 2012 from the President of India. और फिर मार्च 2012 में भारत का प्रतिष्ठित पद्मश्री अवार्ड भी उन्हें मिला। पद्मश्री अवार्ड, ये देखिए बच्चों, मार्च 2012 में उन्हें मिला from the President of India. तो किससे मिला उन्हें? भारत के राष्ट्रपति से। And becoming the first Paralympian to be honoured with the award. और वो इस अवार्ड को जीतने वाले पहले फर्स्ट पहले पैरालंपियन बन गए। He has recently won a silver medal at Doha, Qatar in 2015. तो कतर में उन्होंने 2015 में सिल्वर मेडल, रजत पदक जो है वो उन्होंने जीता। तो बच्चों, उम्मीद है कि आपको जो देवेंद्र झाझरिया है उन्होंने क्या उपलब्धियां हासिल की है वो अच्छी तरह से समझ में आ गई होंगी। तो हमें इससे प्रेरणा मिलती है कि हमें कितनी भी परेशानियों का सामना करना पड़े, लेकिन अगर हमें लगन और आत्मविश्वास हो तो हम कुछ भी कर सकते हैं। Thank you.
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा पाँच में पर्यावरण विषय में परिवारों का आना जाना भाग एक।
नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी कक्षा पाँच के पर्यावरण अध्ययन के पाठ दो परिवारों का आना जाना विषय पर चर्चा करेंगे। आज हम एक परिवार जिसमें एक बच्चा संतू रहता है उसकी कहानी आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। आइए देखते हैं संतू और उसके परिवार को एक गांव से दूसरे गांव क्यों जाना पड़ता है। अरे संतू, तुम इतने उदास क्यों लग रहे हो?
माँ, देखिए ना, दो साल हो गए पर यह अकाल खत्म ही नहीं हो रहा। हमारे पशु भी बेजान से पड़े हैं। देखिए, वो देखिए, हमारी बकरी बिल्कुल बेजान सी पड़ी है। उसके लिए भी खाना नहीं है, वो उसके लिए पीने को पानी नहीं है। उसका हाल कितना बुरा है। अब जब पशुओं के लिए भी खाना पानी नहीं है और हमारे लिए नहीं, ये अकाल कब खत्म होगा?
बेटा, हम कर भी क्या सकते हैं?
हमारा खेत भी सूखा पड़ा है। दो साल से अच्छी फ़सल नहीं हुई। हमारी जरूरतों के लिए पैसे भी खत्म होने वाले हैं। हमें कुछ तो करना होगा, नहीं तो हम और हमारा अमरपुरा गाँव नष्ट हो जाएगा। क्या करें?
क्यों ना हम अपने भतीजे शाम के गाँव चलें? वहाँ सुना है पिछले साल बारिश हुई थी। वहाँ हम कुछ दिन अच्छी तरह रह पाएँगे।
हाँ, वही चलते हैं ना। वैसे भी हम वहाँ पे अकाल खत्म होने तक ही रह लेंगे। मैंने सुना है कि वो बहुत ही अच्छा गाँव है। श्याम भैया से भी मिल ही लेंगे।
ठीक है, मुरलीपुरा गाँव चलते हैं। वहाँ हम तीनों अकाल खत्म होने तक रहेंगे। जब ये अकाल खत्म हो जाएगा, तब हम वापस अमरपुरा आ जाएँगे। चलो, मैं सामान बांधना शुरू करता हूँ।
वाह पिताजी, मुरलीपुरा तो बहुत ही अच्छा गाँव है।
मैं यहीं पे इस घर को किराए पे ले लेता हूँ। श्याम के घर भी हम कितने दिनों तक रहेंगे? हाँ, मैंने मकान मालिक से बात कर ली है। अब हम उसी घर में रहेंगे। हम, मुझे ये घर सच्ची में अच्छा लगा।
घर तो मिल गया, क्यों ना अब हम दोनों यहाँ कुछ काम भी ढूंढ लें।
ठीक है, हम दोनों काम पे जाते हैं। संतू बेटा, तुम आराम से घर पे बैठ के पढ़ाई करो।
पिताजी, मुझे अब अपने गाँव की याद आ रही है। अमरपुरा में हमारा घर भी कितना बड़ा था, ऊपर से मेरा स्कूल, मेरे दोस्त। मुझे सच्ची में गाँव की याद आ रही है बहुत।
तुमने बिल्कुल ठीक कहा बेटा। वहाँ पे हमारा घर और खेत दोनों यहाँ के खेत और घर से बड़े थे। यहाँ पे हमें घर पे भी किराए पे रहना पड़ रहा है। ऊपर से यहाँ का खेत भी थोड़ा ज़्यादा ही छोटा है। वहाँ पे भी मेरे खेत को पता नहीं कौन संभाल रहा होगा, पता नहीं, पर मुझे लग रहा है कि हमें वापस अपने गाँव चले जाना चाहिए।
अरे, एक अच्छी खुशखबरी है। पास की पड़ोसन बता रही थी कि अमरपुरा गाँव में अब अकाल ख़त्म हो चुका है। वहाँ पिछले हफ़्ते से बहुत अच्छी बारिश हो रही है। अब हमें भी अपने गाँव लौटने के बारे में विचार करना चाहिए।
हाँ माँ, अब हमें अपने गाँव वापस चले ही जाना चाहिए। वहाँ का अकाल खत्म हो गया तो चलते हैं ना पिताजी।
बिल्कुल, मैं अभी सामान बांधता हूँ। चलो वापस अमरपुरा चलते हैं।
हाँ, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा हम वापस अपने घर जा रहे हैं। मुझे बहुत मजा आएगा।
अरे वाह, ये हमारा गाँव है, ये तो पहचान में ही नहीं आ रहा। कितना सुंदर हो गया है। यहाँ पे पानी भी कितना अच्छा है, एकदम हरा भरा, बहुत ही अच्छा गाँव लग रहा है हमारा।
अब हमारे पशु भी बहुत आराम से यहाँ रह सकते हैं। उन्हें पीने के लिए भरपूर पानी और हरा भरा चारा खाने के लिए मिल जाएगा।
और अब मैं वापस खेती करूँगा।
और अब मैं वापस स्कूल जाऊँगा और मैं साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ खेलूँगा भी। बहुत ही अच्छा लग रहा है गाँव वापस आके।
जरा सोचिए, जब संतू को दूसरे गाँव जाना पड़ा तो उसे किन-किन समस्याओं का सामना करना पड़ा होगा? हाँ हाँ, सोचिए। बिल्कुल ठीक, संतू अपने स्कूल नहीं जा पाया होगा, उसकी पढ़ाई में रुकावट आई होगी। और सोचिए, हाँ, संतू अपने मित्रों से बिछड़ गया। अब वह अपने मित्रों के साथ पहले की तरह खेल भी नहीं पाता होगा। आपके आसपास कोई परिवार ऐसा देखा है जो दूसरी जगह गया हो या दूसरी जगह से आया हो? जरा सोचिए। देखिए इस चित्र में किस प्रकार रेगिस्तान में रहने वाले लोग ऊंटों पर अपने घर का सामान रखकर एक जगह से दूसरी जगह पलायन कर रहे हैं। अब इस परिवार को देखिए, यह परिवार भी कच्चे घर बनाकर कुछ समय के लिए किसी स्थान पर रहते हैं व फिर अन्य स्थान के लिए पलायन कर जाते हैं।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा पाँच में इंग्लिश विषय में the rats and elephants.
Hello students, आज हम पढ़ते हैं क्लास फिफ्थ की इंग्लिश बुक का chapter number three, the rats and the elephants. तो इस लेसन को पढ़ने से पहले आइए चलिए पढ़ते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर्स। तो पहला क्वेश्चन है, are we all of the same size? क्या हम सभी का आकार सेम है? नहीं, नो। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, can a smaller animal help a bigger animal? क्या एक छोटा जानवर बड़े जानवर की मदद कर सकता है?
तो जवाब है yes. You are often asked to help your younger sisters and brothers. Do you help them? आपको अधिकतर अपने छोटे भाई बहनों की मदद के लिए कहा जाता है, क्या आप उनकी मदद करते हैं? बताइए। हाँ, I help them. How do your younger brothers and sisters help you? आपके छोटे भाई बहन आपकी मदद कैसे करते हैं? They help me in my daily routine work. वो मेरे रोज़ाना के कामों में मेरी मदद करते हैं। लॉन्ग लॉन्ग अगो, काफ़ी लंबे समय पहले, a group of rats lived happily in a forest. चूहों का एक समूह प्रसन्नतापूर्वक एक जंगल में रहता था। वन डे, एक दिन, a herd of elephants passed through that area in search of water. हाथियों का एक झुंड पानी की तलाश में उस इलाके से गुजरा। Many homes of rats were destroyed under their big feet. और उनके विशाल पैरों के नीचे चूहों के अनेक घर नष्ट हो गए। Some rats were also killed. और कुछ चूहे भी मारे गए। The king of rats, Mushakraj, went to the king of elephants, Gajraj. चूहों का राजा मूषकराज हाथियों के राजा गजराज के पास गया and requested him to take his herd through another route to the pond. और उसे अपने झुंड को किसी और मार्ग से तालाब की ओर ले जाने के लिए निवेदन किया। He accepted the request and told the elephants to take the other way without disturbing the rats. और उसने निवेदन स्वीकार किया तथा हाथियों को बिना चूहों को परेशान किए दूसरे रास्ते ले जाने के लिए कहा। Mushak Raj was very happy and pleased with Gajraj. Mushak Raj बहुत खुश हुआ और गजराज से प्रसन्न हुआ। He thanked him and promised that the rats would always be ready to help the elephants if needed. और उसने उनको धन्यवाद दिया और वादा किया कि अगर आवश्यकता हुई तो चूहे हाथियों की सहायता करने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे।
And hearing this, the elephants in the herd laughed, thinking how small rats could help big elephants. और यह सोचते हुए वे हंसने लगे कि छोटे चूहे विशाल हाथियों की मदद कैसे करेंगे। He asked some of the strong rats in his group to come along and went in the direction of that sound. अपने समूह के कुछ ताकतवर चूहों को अपने साथ आने के लिए उसने कहा तथा उस आवाज़ की दिशा में वे गए। Near the pond they saw the elephants caught in the trap kept by some hunters. तालाब के पास उन्होंने हाथियों को शिकारियों द्वारा लगाए गए फंदों में जकड़े हुए देखा। आफ्टर अ फ्यू मंथ्स, कुछ महीनों पश्चात, वन फाइन डे, एक अच्छे दिन, when the rats were playing, जब चूहे खेल रहे थे, they heard loud shouts of elephants coming from the direction of the pond. और उन्होंने तालाब की दिशा से हाथियों के चिल्लाने की आती हुई तेज आवाज़ सुनी। Mushakraj realized that the elephants were in some danger. और मूषकराज समझ गया कि हाथी किसी संकट में थे। The rats quickly started biting the ropes with their sharp teeth. और शीघ्रता से चूहों ने अपने दांतों से रस्सियों को काटना शुरू किया। Soon the elephants were set free. और शीघ्रता से जो हाथी हैं वो फ्री हो गए, मुक्त हो गए। They thanked the rats and also felt sorry for making fun of their small size. उन्होंने चूहों को धन्यवाद दिया तथा उनके छोटे आकार के लिए उनका मजाक उड़ाने के लिए खेद व्यक्त किया, मीन्स दुख व्यक्त किया, क्योंकि इस मुसीबत से चूहों ने ही उन्हें बचाया था। तो स्टूडेंट्स, आप समझ गए कि आकार छोटा होने पर भी जो चूहे हैं उन्होंने विशाल हाथियों की कैसे मदद की।
बच्चों, आज आपने पढ़ा कक्षा दो में गणित विषय में आकृति की समझ, कक्षा चार में इंग्लिश विषय में ईच वन is unique व कक्षा पाँच में पर्यावरण विषय में परिवारों का आना जाना भाग एक और इंग्लिश विषय में the rats and elephants.
बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा एक में गणित विषय में क्रमबद्धता भाग दो, कक्षा तीन में गणित विषय में तीन अंकों की संख्या की जानकारी व तीन अंकों की संख्या को पढ़ना और लिखना।
व कक्षा पाँच में पर्यावरण ईवीएस विषय में परिवारों का आना जाना भाग दो, गणित विषय में संख्याएँ।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं सेंट्रल स्क्वायर फाउंडेशन व मिशन ज्ञान। इसके अतिरिक्त शिक्षा विभाग की शिक्षिका श्रीमती अनीसा तलत टीनवाला जी, पूनम कुमारी जी और डॉक्टर जयश्री माथुर जी ने आज के वीडियो में अपना योगदान दिया है तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Starlight at India foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है। बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपना सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके मन में यदि कोई सुझाव आता है या किसी भी तरह की कोई शंका है आपको, तो हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot SHIKSHADARSHN बीस इक्कीस at the rate Gmail dot com और डाक का एड्रेस है निदेशक, राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur तीन एक तीन शून्य शून्य एक।